Hello friends, welcome back to my channel uniquegardening। और फ्रेंड्स देखिए, ये बहुत ही प्यारे से खूबसूरत से मेरे कोलियस के प्लांट हैं, जिन्हें मैंने काफ़ी टाइम से अपने गार्डन में ऐड करना चालू किया है। तो उसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, मेरे गार्डन में 15 से 16 वैरायटी हो गई है इस कोलियस के प्लांट की। और देखिए फ्रेंड्स, ये कितने खूबसूरत लग रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। तो आज मैं आपके साथ में कोलियस के जो प्लांट है उनके लिए कुछ टिप्स शेयर करना चाहती हूँ, उनकी केयर कैसे करें उसको शेयर करना चाहती हूँ। तो बने रहिएगा फ्रेंड्स मेरी वीडियो में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मेरे जो वीडियो है उसे लाइक करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो बेल आइकन प्रेस करना जरूर फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सारा जो नज़ारा आप देख रहे हैं ये मेरे कोलियस के प्लांट का है। तो कोलियस एक ऐसा प्लांट होता है फ्रेंड्स जो बिना फ्लावर के आपके गार्डन में रंग भरता है और इसे जो हमारे गार्डन है उसमें बनाए रखने के बहुत ही आसान से तरीके होते हैं फ्रेंड्स। पहला तो ये फ्रेंड्स कि आप अगर इसे अपने गार्डन में हमेशा बनाए रखना चाहते हैं तो इसकी कटिंग जो है वो टाइम टू टाइम आप लगाते रहिए और ये हर मौसम में इसकी कटिंग ग्रो कर जाती है फ्रेंड्स। मैंने भी बहुत सारी कटिंग इसकी ग्रो की है। मैंने एक ही प्लांट के कई सारे प्लांट बनाए हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये इस टाइप के मैं हर बार छोटी छोटी सी कटिंग्स निकालती हूँ इसमें से और फिर मैं इस कटिंग को ग्रो करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना खूबसूरत सा प्लांट तैयार हो गया है और ये दोनों ही प्लांट एक ही हैं, पर मैंने ये मदर प्लांट था फ्रेंड्स और इसी में से मैंने इस प्लांट को निकाल कर इसमें लगाई थी कटिंग और ये अब देखिए कितना प्यारा सा प्लांट बन गया है। तो इस तरीके से आप इसकी कटिंग्स को ग्रो करके अपने गार्डन में इसको हमेशा बनाए रख सकते हैं। दूसरी बात ये है फ्रेंड्स कि इसको अगर आपके गार्डन में बनाए रखना है तो आप टाइम टू टाइम इसकी पिंचिंग जरूर कीजिए। तो पिंचिंग आपको कैसी करनी है फ्रेंड्स कि आप इस तरीके से ये जो ऊपर की दो लीव्स या चार लीव्स होती हैं उसे आप इस तरीके से अपनी जो उंगली है उनकी मदद से आप यहाँ से निकाल दीजिए। और ये चार पत्ती है, मैंने इसकी कटी यहाँ पर से पिंचिंग की है फ्रेंड्स। तो अब जो ये नोडी एरिया पे आप ये छोटी सी दो पत्तियां देख पा रहे हैं फ्रेंड्स और यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं ये बड़ी हो जाएगी और ये एक जो ब्रांच है वो काफी बुशी हो जाएगी। तो इस तरीके से आप इस प्लांट की तरह अपने प्लांट को भी बुशी कर सकते हैं। और दूसरी बात फ्रेंड्स, कुछ टाइम के बाद में फ्रेंड्स इसमें टाइम टू टाइम नए नए फ्लावर भी निकलने लग जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये जो फ्लावर आपको दिख रहे हैं आपको इसे भी हटाना है, क्योंकि ये जो फ्लावर होते हैं ये प्लांट की सारी एनर्जी सोख लेते हैं और फिर आप, आपके प्लांट को ये सूखा देते हैं। तो इस तरीके से आपको इस प्लांट की जो एनर्जी है उसको जो हटने से बचाना है फ्रेंड्स, तो ये आपको इस तरीके से आपको इसके फ्लावर को हटाना है, क्योंकि फ्लावर से कोई मतलब नहीं रहता है फ्रेंड्स। इसमें आपको इसकी लीव्स में काफ़ी ज़्यादा देखकर आपको खुशी होगी। तो इस तरीके से आप टाइम टू टाइम इसकी पिंचिंग कीजिए, इसके फ्लावर को हटाइए, तो ये आपके गार्डन में हमेशा बना रहेगा। मिट्टी आप बात करें तो फ्रेंड्स इसकी मिट्टी इस तरीके से आप तैयार करें कि इसकी मिट्टी में कोकोपीट की मात्रा को थोड़ी अधिक डालें, क्योंकि फ्रेंड्स कोकोपीट जो होता है वो इसकी मिट्टी में मॉइस्चर बना के रखता है और इसकी मिट्टी में इसको मॉइस्चर काफी ज्यादा पसंद होता है। इसे अपनी मिट्टी में पानी की कमी बिल्कुल भी पसंद नहीं है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप इसके जो पिंचिंग है वो कीजिए फ्रेंड्स, इसकी मिट्टी अच्छी बनाइए और इसे ज़्यादा केयर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती फ्रेंड्स। ये गर्मी में भी आप इसकी कटिंग को अगर ग्रो करेंगे तो ये इजीली ग्रो भी हो जाएगी। आप इसकी छोटी छोटी सी कटिंग को कहीं पर भी लगा सकते हैं, ज़्यादा इसको कोई सॉइल की परेशानी नहीं रहती है फ्रेंड्स। तो मैंने देखिए फ्रेंड्स, इस छोटी सी जो ये पॉलीथीन दिख रही है इसमें ही मैंने सारे प्लांट की एक कटिंग ली थी और देखिए फ्रेंड्स इसको मैंने निकाल कर इसमें लगा दिया था और ये सारे प्लांट का एक प्यारा सा बुके जैसा मैंने तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। देखिए इसमें सारी कलर की कटिंग्स आपको मिल जाएगी, सारे प्लांट की कटिंग मिल जाएगी और ये कटिंग्स का भी एक राज रहता है फ्रेंड्स कोलियस में कि अगर आप इसके प्लांट की कटिंग लगाएंगे तो कुछ नया ही कलर इसमें निकल कर आपके सामने आता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने अपने गार्डन में कोलियस की जो वेराइटी है उसको अब बढ़िया से डेवलप किया है और एक से दस प्लांट इसके मैंने अपने गार्डन में ही तैयार किए हैं। खाद की बात करूं फ्रेंड्स तो इसको आप एनपीके उन्नीस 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 का हर पंद्रह दिन में अगर इसको आप शावर करेंगे या फिर इसके जो मिट्टी है उसमें देंगे तो इसकी जो मिट्टी के देने से फ्रेंड्स इसकी जो रूट्स है वो भी काफ़ी डेवलप होगी और इसके ऊपर अगर आप शावर करेंगे फ्रेंड्स तो इसके जो कलर है वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट आएंगे निकल के, इसकी पत्तियों का साइज भी काफ़ी बड़ा होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये पत्तियों का साइज भी आप देख पा रहे हैं कि कितना बड़ा और कितना प्यारा निकल कर आ रहा है। कलर की तो आप बात करें फ्रेंड्स की जब भी आप प्लांट में से कटिंग लेकर निकालेंगे तो ये काफी ज्यादा दूसरा डिफरेंट कलर निकाल कर आपको दिखाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स एक प्लांट और है मेरे पास में, इसको मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये मेरा ग्रीन कलर का प्लांट है और ये भी बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो आप अपने गार्डन में अगर किसी ऐसे प्लांट को ऐड करना चाहते हैं फ्रेंड जो आपकी कम केयर में ही बहुत ज्यादा खूबसूरत लगे और उसको ज्यादा केयर की, ज्यादा खाद की जरूरत नहीं पड़े, आप बिजी रहते हो, आप अपना गार्डन बनाना चाहते हो और आपके पास में इतना टाइम नहीं है कि आप उसकी केयर कर पाओ, तो ये सबसे बेस्ट तरीका है कि आप कोलियस को अपने गार्डन में ऐड कीजिए। तो फ्रेंड्स मैंने जो आपके साथ में टिप्स शेयर की है, जो मैंने आपको बताया है, आप अगर उसको अपनाएंगे तो आपके गार्डन में हमेशा इस तरीके से कोलियस के प्लांट रहेंगे। थोड़ी सी केयर करनी पड़ेगी फ्रेंड्स बस कि आप इसकी जो फ्लावर है उसको टाइम टू टाइम हटाते रहिए और इसकी जो पिंचिंग है वो करते रहिए। इसकी मिट्टी में आप मॉइस्चर बना के रखिए तो आपके गार्डन में हमेशा इस तरीके से खूबसूरती बनी रहेगी और आप अपने गार्डन में हमेशा ही आपका मन होगा कि आप उसमें बैठे रहें, आपका जाने का मन नहीं होगा अपने गार्डन से। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो कोलियस पे और मेरे तो बहुत फेवरेट है फ्रेंड्स ये कोलियस के प्लांट, आप सभी के फेवरेट होंगे। तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए प्लांट की जानकारी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.